IELTS reading preparation day number two. Day number first में हमने सीखा list of heading type of questions को आपने कैसे अटेम्प्ट करना है, किन टेक्निक्स को यूज़ करके आप बढ़िया स्कोर कर सकते हो। आज की वीडियो में true false not given plus yes no not given type of questions के लिए क्या ट्रिक्स रह सकते हैं, किन टेक्निक्स को यूज़ करके आप यस नो नॉट गिवन को प्रॉपरली करेक्ट कर सकते हो। लास्ट में वीडियो के बिल्कुल लास्ट में हम बताएंगे कि कैसे आप आंसर को गेस करके लगा सकते हो, इसके लिए क्या टेक्निक रहेगी, because वो वाला आंसर भी आपका हंड्रेड वन परसेंट करेक्ट होने वाला है अगर आप इस वे से करते हो। सो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। सो जहाँ पे मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट वही हैं जिनका एग्ज़ाम दिसंबर या फिर जैन मंथ में है, मींस कि एग्ज़ाम लेवल वाले ही बच्चे हैं। तो आपको पता होगा कि आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है कि ज़्यादातर आपको True false not given या फिर yes no not given type of he question आते हैं। अगर हम बात करें ट्वेंटी तक आपको True false not given के साथ साथ yes no not given type of question आ रहे हैं एक्चुअल एग्जाम में। अगर आपकी रिक्वायरमेंट सिक्स बैंड है, सिक्स पॉइंट फाइव बैंड है, तो आप easily true false not given और यस नो नॉट गिवन के दम पे ही बढ़िया स्कोर ले सकते हो। तो इनकी बढ़िया प्रैक्टिस होना मस्ट। सो कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं होगा जिसमें true false not given type of questions आपको ना मिले। सो आप आज से ही प्रेपरेशन करना स्टार्ट कर दो। पैसेज फर्स्ट में भी आपको ट्रू फॉल्स आएंगे, सेकंड में भी आएंगे, थर्ड वाले में आपको यस नो नॉट गिवन आएंगे ही आएंगे। True false not given की स्टार्टिंग कैसे होगी? कीवर्ड से। सो आपने सबसे पहले कोई स्ट्रॉन्ग कीवर्ड को उठाना है। अगर आपको नहीं उठाना आता कोई स्ट्रॉन्ग कीवर्ड, स्ट्रॉन्ग वो होते हैं जैसे जिनका कोई सिमिलर वर्ड है आपको पैराग्राफ में ना मिले, आपको as it is same word ही मिल जाए। किसी पर्सन का नेम हो गया, कोई डिजीज़ का नेम हो गया, ठीक है, या फिर कोई ईयर हो गया, कोई सेंचुरी मेंशन की हुई, तो आपको वो एज इट इज़ सेम ही मिलेगी पैराग्राफ में। तो वो सबसे स्ट्रॉन्ग कीवर्ड होता है। और मोस्ट ऑफ द टाइम जो true false not given type of question होते हैं वो सीक्वेंस वाइज ही होते हैं। अगर आपको कोई ऐसा न्यूमेरिकल मिल जाता है जो स्ट्रॉन्ग कीवर्ड है तो उसके आसपास ही दूसरे आंसर्स भी आपको मिल जाएंगे। वो तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको कीवर्ड को अच्छे से सर्च करना आना चाहिए। Technique number two, true false not given में खेल क्या होता है? एडजेक्टिव का, ठीक है। एडजेक्टिव के अकॉर्डिंग ही आपको करेक्ट आंसर मिल जाता है। मोस्ट ऑफ द टाइम क्या होता है, जैसे कि इंटेलिजेंट यूज़ किया हुआ, अगर तो आपको पैराग्राफ में इंटेलिजेंट मिलता है या फिर उसका कोई सिमिलर वर्ड मिलता है, स्मार्ट मिलता है, तो आपका जो क्वेश्चन है बिल्कुल करेक्ट है। बट अगर आपको इंटेलिजेंट का अपोजिट मिलता है, ठीक है, उससे कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है हमारी स्टेटमेंट के साथ, तो वो हमारा आंसर है वो रॉन्ग है। अगर आपको इंटेलिजेंट के रिगार्डिंग कोई बात ही नहीं मिलती, इंटेलिजेंट मस्ट है यहाँ पे, ठीक है, इंटेलिजेंट के दम पे ही आपको आपका आंसर मिलने वाला है। अगर आपको इंटेलिजेंट के रिगार्डिंग कोई भी बात नहीं मिलती पैराग्राफ में, तो ये क्लियर है कि आपका आंसर है वो नॉट गिवन है, ठीक है। तो एडजेक्टिव के दम पे ही आप अपना आंसर इजीली फाइंड। एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। हमारे पास कैम्ब्रिज नाइन का टेस्ट नंबर फर्स्ट है, आप जाके चेक कर सकते हो और उनसे प्रैक्टिस भी कर सकते हो। अगर आपको नहीं मिलता तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे जरूर से मिल जाएगा, वहाँ भी सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। Michael Faraday was the first person to recognise Purkinje's As a student of chemistry. तो यहाँ पे हमारी बात किस पे आके रुक गई है, फर्स्ट पर्सन पे। अगर तो वहाँ पे फर्स्ट पर्सन होता है देन तो हमारा आंसर करेक्ट है, अगर सेकंड होता है, थर्ड होता है तो हमारा आंसर फॉल्स है। अगर फर्स्ट पर्सन की कोई बात ही नहीं होती तो हमारा आंसर आता है नॉट गिवन। करते हैं कीवर्ड की। यहाँ भी हमारा कीवर्ड है केमिस्ट्री। केमिस्ट्री के दम पे ही हमें अपना आंसर मिलने वाला, वही हमारी लोकेशन होगी, यहाँ पे केमिस्ट्री होगा, बिकॉज बाकी के नेम्स हैं, नेम्स कोई कीवर्ड नहीं होते, बिकॉज जगह जगह आपको ये वाले नेम्स है वो मिल जाएंगे। फर्स्ट पर्सन है जिसने हमारा आंसर बनाना है ट्रू फॉल्स या फिर नॉट गिवन, ठीक है। तो केमिस्ट्री देख लेते हैं कहाँ पे, स्टार्टिंग में ही होगा बिकॉज सीक्वेंस वाइज होते हैं आंसर। तो पैराग्राफ फर्स्ट में नहीं है, स्कैन कर लेना है, आप देख लेना है कि आपको कीवर्ड्स कहाँ पे मिलते हैं, स्कैन करना आपको आना चाहिए, स्कीमिंग एंड स्कैनिंग की टेक्निक आपको पता होनी चाहिए। तो ये रहा पैराग्राफ नंबर टू में आपको केमिस्ट्री मिल चुका है। तो यहाँ पे हमारा कीवर्ड मिल गया, ऊपर की दो लाइन से हमने पढ़ना स्टार्ट कर देना, आपका आंसर क्लियर हो जाएगा। As a student of the City of London School, Perkin immersed in the study of chemistry. तो इन दो लाइन्स को पढ़ने के बाद आपका आंसर क्लियर नहीं हुआ। हिज टैलेंट, वहाँ पे एबिलिटी की बात हो रही थी, किसके द्वारा उसकी, माइकल फैराडे के द्वारा उसकी जो टैलेंट है, एबिलिटी है, वो रिकॉग्नाइज की जा रही थी। And devotion to the subject were preserved by his teacher Thomas Hall. But यहाँ पे तो नेम ही चेंज हो गया, वो वाले नेम के पर्सन के द्वारा नहीं बल्कि थॉमस हॉल के द्वारा उसकी जो टैलेंट है वो क्या किया जा रहा है, रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। Encouraged him to attend a series of lecture given by eminent scientist Michael Faraday at the Royal Institution. तो ये बात है, ठीक है, तो नेम ही चेंज हो गया, इन्फॉर्मेशन हमारे पास है। यहाँ भी क्या होगा, बच्चों को कंफ्यूज हो जाएंगे, आंसर फॉल्स आएगा या फिर नॉट गिवन आएगा, बिकॉज फर्स्ट पर्सन की तो बात ही नहीं है हमारे पास, यहाँ पे बात की हुई है, ठीक है, उसकी जो एबिलिटी है, उसका टैलेंट है, वो रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, बट इस वाले पर्सन के द्वारा नहीं, वो कोई दूसरा पर्सन है, थॉमस हॉल है, तो हमारा जो आंसर है वो फॉल्स आएगा, नॉट की नॉट गिवन, ठीक है, बिकॉज हमारी इन्फॉर्मेशन है बट इन्फॉर्मेशन है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है हमारी स्टेटमेंट के साथ। सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं, Michael Faraday suggested Perkin should enrol in the Royal College of Chemistry. तो यहाँ पे शुड की बात हो रही है तो ग्रामर के अकॉर्डिंग भी आप अपना आंसर इजीली फाइंड कर सकते हो। शुड का मतलब है कि आपको कोई सजेशन दिया जा रहा है, ठीक है। क्या है कि माइकल फ्राइडे सजेशन दे रहा है पार्किन को इस वाले कॉलेज में एनरोल होने के लिए, तो हमारा स्ट्रॉन्ग कीवर्ड है जो कॉलेज का नेम है Royal College of Chemistry. Easily आपको एज इट इज डिटो मिल जाएगा वहाँ पे। और इसके साथ साथ जहाँ पे हमारा फर्स्ट आंसर की लोकेशन खत्म हुई वहीं पे हमारे सेकंड आंसर की लोकेशन स्टार्ट होगी, ठीक है। तो ये कंफर्म होता है because true false not given sequence wise होता है। सो इसकी लोकेशन देखते हैं, इसकी लोकेशन वहीं पे होनी चाहिए जहाँ पे हमारे फर्स्ट आंसर की लोकेशन खत्म होती है। तो ये रहा हमारे कॉलेज का नेम, तो यहीं पे हमारी लोकेशन है, ऊपर से हमने पढ़ना स्टार्ट। तो speeches fired the young chemistry's enthusiasm further and he later went on the attend the Royal College of Chemistry which he succeed in entering in 1853 at the age of 15।
करना है।
यहाँ भी कोई सजेशन की बात नहीं हो रही, किसके द्वारा किसको सजेशन दिया जा रहा है, इस चीज़ की कोई भी यहाँ पे एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो प्रॉपरली हमारा आंसर है वो नॉट गिवन है। अगर हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन दी होती देन हमारा आंसर फॉल्स आ सकता है या फिर ट्रू आ सकता है, बट हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन ही वीडियो को लंबा नहीं खींचेंगे।
नहीं।
अगर आपको कंप्लीट आपको इनको सॉल्व करने की वीडियो चाहिए तो कमेंट करो, हम आपके लिए ज़रूर से वीडियो लेके आएंगे। और इसके साथ साथ आपने और भी कई टेक्निक्स को यूज़ करना है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे एक वर्ड ले लो ऑलरेडी, ठीक है। अगर तो ऑलरेडी आपको मिलता है पैराग्राफ में देन ही आपका आंसर करेक्ट होगा। अगर ऑलरेडी की कोई बात नहीं है तो आपका आंसर नॉट गिवन होगा। अगर ऑलरेडी की बजाय वहाँ पे इन द फ्यूचर की बात हो रही है या फिर किसी और तरह के टाइम पीरियड की बात हो रही है तो वहाँ पे आपका आंसर आएगा फॉल्स, ठीक है। इन सब बातों के दम पे ही आप अपना आंसर इजीली फाइंड कर सकते हो। और जो लास्ट वाले पैसेज में आंसर होते हैं उनके चांसेस कम होते हैं कि आपको सीक्वेंस वाइज मिलेंगे।
तो अभी
लास्ट मिनट के लिए आपने कौन सी टेक्निक यूज़ करनी है? अगर आपके पास टाइम आपसे नहीं मैनेज हो पाया तो आपके पास टाइम नहीं है, बिल्कुल लास्ट मिनट में आपने पहले आपने ट्राई करना, जैसे मैंने आपको बताया बिल्कुल वैसे ही करना। बट अगर लास्ट मोमेंट पे आके आपके पास टाइम नहीं बचा, कैसे रिकग्नाइज करना कि जो ट्रू है जो फॉल्स है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं नॉट गिवन की, ठीक है।
कैसे
नॉट गिवन के लिए यहाँ पे आपको कंपैरिजन दिया होता है, मोर देन लेस देन, ठीक है। इस तरह के कंपेयर किया जाता है, एक टाइम पीरियड को दूसरे टाइम पीरियड से कंपेयर किया जाता है, एक कंट्री को दूसरी कंट्री से कंपेयर किया जा रहा है, तो वहाँ पे चांसेस ज़्यादा है कि आपका आंसर नॉट गिवन ही आएगा। सेकेंडली बात करें फॉल्स और नो की, तो इनके लिए आपने तुक्का कैसे लगाना है, बिल्कुल एंड मोमेंट पे आके करना है आपने, पहले आपने जे वाली टेक्निक्स को बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। तो फॉल्स और नॉट गिवन के लिए सबसे बढ़िया टेक्निक यही है कि अगर आपको स्टेटमेंट काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग नज़र आ रही है तो चांसेस 99% होते हैं कि आपका जो आंसर है वो रॉन्ग आएगा, फॉल्स आएगा, नो आएगा। अगर आपको ऑल दिया हुआ है, ऑल चिल्ड्रन की बात है, ऑल किड्स की बात है, ऑल पीपल की बात है, तो ऑल कभी भी नहीं आ सकता, बिकॉज कुछ अमाउंट में आ सकता है। अगर हम ऑल इंडिया की बात करें कि ऑल इंडिया ये काम करता है, तो ऑल इंडिया नहीं करता, उसमें कुछ परसेंटेज पर्सनस आ सकते हैं। सभी ऑल का मतलब होता है सभी, तो इट मीन्स कि आपका आंसर है वो रॉन्ग ही आने वाला है, जिसमें कंप्लीटली आपको श्योरिटी दी जा चुकी है कि हाँ ये चीज़ है, फुली है, कम्प्लीटली है, होल है, सर्टनली है, ओनली है, जो आपको फुली श्योरिटी दे रहे हैं, वर्ड्स आ रहे हैं, तो आपका आंसर नो प्लस फॉल्स आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। लास्टली अगर हम बात करें ट्रू की, तो ट्रू के लिए जब हमारे पास पॉसिबिलिटी दी होती है तो पॉसिबिलिटी में ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि आपका आंसर है वो ट्रू ही आएगा, ठीक है। मे, माइट, मस्ट, इस तरह के वर्ड्स आते हैं तो चांसेस होते हैं कि आपका आंसर है वो ट्रू आ सकता है। होपफुली आज की वीडियो आप सबके लिए बढ़िया से वर्क करेंगी। कल देखते हैं कि किस टॉपिक को हम कवर करें। अगर आपको लिसनिंग पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करो, हम लिसनिंग पे आपके लिए वीडियो ज़रूर से अपलोड करेंगे। या फिर आपको राइटिंग पे चाहिए या फिर रीडिंग के कुछ और ट्रिक्स चाहिए तो कमेंट करो। So this is all for this video. Video अच्छी लगी लाइक शेयर कमेंट करके जरूर।